परिचय राहुल के पास फिरकी है वह फिरकी को हाथ में लेकर दोड़ना शिरू करता है देखो उसके हाथ की फिरकी घूम रही है यहाँ कैसे घूमती है? देखो लड़का पतंग उड़ा रहा है पतंग बहुत उंचाई पर उड़ा ही है यह कैसे उड़ती है? फिरकी वायू के प्रभा के कारण उड़ती है और इसी तरह पतंग भी उड़ती है आईए, इस पार्ट में हम कुछ और हवा के तत्थ के बारे में जाने उद्देशे इस पार्ट के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे वायू को परिभाशित करना वायू के विभेन घटकों की व्याख्या करना वायू के गुण धर्म एवं उपियोगों के बारे में जानना एक मिश्रण के रूप में वायू की व्याख्या करना वायू क्या है? क्या वायू के अभाव में आपको गर्मी लग रही है? अब अपना सीलिंग फैन आउन करें आप वायू की उपस्थिती को महसूस करेंगे आपने सुहानी सुभा में ठंडी पवन को अवश्य महसूस किया होगा यह भी वायू के प्रवाह के कारण होता है प्रवाहित होने वाली वायू पवन कहलाती है हम वात दिगदर्शक यानि विंड वेंस की साहता से पवन के चलने की दिशा का पता लगा सकते हैं वायू के गुण धर्म वायू रंगहीन होती है और हम इसके भीतर से प्रतेक चीज़ को देख सकते हैं यह गंदहीन एवं स्वाधीन होती है यह इस्थान खेरती है यह समझने के लिए एक कांच का बाउल लें और इसे सीधे पानी में डुबाएं देखें बाउल में पानी प्रवेश ना करें अब बाउल को धीरे धीरे खुमाएं देखें बाउल से वायू के बुलबुले निकल रहे हैं धीरे धीरे पानी बाउल में प्रवेश कर रहा है तो आप देख सकते हैं कि बाउल खाली नहीं था जो वायू बाउल में थी, वहाँ बाहर निकल रही है। इससे पता चलता है कि वायू स्थान खेरती है। एक एरपिलो यानि एक प्रकार का तकिया जिसमें वायू भरी जाती है। इसमें वायू भरें। आप क्या देखते हैं? इसका आकार पढ़ रहा है। इससे पता चलता है कि वायू स्थान खेरती है और इसका कोई निष्चित आकार नहीं होता है। वायू में भार होता है। एक तराजू के एक और वायू से भरी केंद रखें और दूसरी और खाली केंद रखें। आप देखेंगे कि खाली केंद वाला तराजू उपर जा रहा है जो यह दर्शाता है कि खाली केंद वायू से भरी हुई केंद से हलकी है अब दो खाली परकनली लें और इनके मुँपर एक एक उपरा बांधें इन में से एक परकनली को गर्म पानी से भरे पैन में रखें और दूसरी को बर्फ से भरे पैन में रखें अब ध्यान से देखें गर्म पानी में रखी परकनली का गुबारा फूलने लगता है ऐसा इसलिए होता है क्योंकि गर्म पानी परकनली की वायू को गर्म करता है और बर्फ दूसरी परकनली को ठंडा करती है जब वायू गर्म होती है तो इसका विस्तार होता है और यहाँ उपर उठती है जिसके कारण खुबारा फूल जाता है दूसरी ओर ठंडी वायू संकुचित होती है जसके कारण दूसरा खुबारा सिकुड जाता है इससे पता चलता है कि वायू दाब उत्पन्न करती है एक पिस्तन लगा हुआ सिलेंडर लें पिस्तन को भीतर की ओर दबाएं आप सिलिंडर के भीतर दबाव बना सकते हैं इससे पता चलता है कि वायू संकुचित यानी दबाई जा सकती है वायू का सम्विश्रण वायू किस चीज से बनी है? वायू, नाइट्रोजन, आक्सीजन, कार्बन डायॉकसाइट और अन्य दुरलब कैसों से बनी है आप इस तारिका में देख सकते हैं कि वायू मंडल में सबसे ज्यादा नाइट्रोजन का हिस्सा है उसके बाद oxygen, उसके बाद कुछ दुडलब गैसों का हिस्सा है और सबसे कम हिस्सा carbon dioxide का है जलवाश्प, थुआं और धूल की उपस्तिती बहुत कम मात्रा में है तो इस तरह आप देख सकते हैं कि वायू विभिन गैसों का मिश्रण है वायू गैसों का मिश्रण है जब आप फ्रिज से पानी की बोतल निकालते हैं तो बोतल की बाहरी सतह पर पानी की कुछ बूंदیں दिखाई देती हैं ये पानी की बूंदें कहां से आती हैं? क्या बोतल से पानी का रिसाव हो रहा है? नहीं, ऐसा नहीं है वायू में उपस्थित जलवाश्प बोतल की ठंडी सतह के संपर्क में आकर फिर से द्रव में बदल रही है इससे वायू में जलवाश्प की उपस्थिती का पता चलता है अब एक परक नली में चूने का पानी लें इस विलियन में स्रिंज के माध्यम से कुछ वायू प्रवाहित करें आप देख सकते हैं कि चूने का पानी दूधिया हो जाता है यह वायू में कारबन डायोकसाइट की उपस्थिती का संके तक है अंधेरे वाले स्थान पर टहलते समय अपनी टौर्च जलाएं आप देखेंगे कि टौर्च की रोशनी में कुछ कण चमक रहे हैं यह वायू में उपस्थित धूल के कण हैं यह सभी क्रिया कलाब हमें इस निशकर्श पर पहुँचाते हैं कि वायू, गैसों और धूल के कणों का मिश्रण है साराज आईए, हमने जो कुछ सीखा है, उसे संक्षेब में दोराएं वायू सभी स्थानों पर पाई जाती है वायू, अद्रिश, रंगहीन, गंधहीन और स्वाधीन है हम वायू को अनुभव कर सकते हैं वायू, थान घेरती है लेकिन इसका कोई निश्चिताकार नहीं होता है वायू में भार होता है इसे दबाया जा सकता है और यह दाब उत्पन्न करती है वायू, नाइट्रोजन, आक्सीजन, कार्बन डायोकसाइट, जलफाश्प और कुछ अन्ने गैसों का मिश्रण होती है वायू में धुएं और धूल के कन भी उपस्तित होते हैं आक्सीजन जलाने में सहायक होती है और यह समस्त जीवों के लिए आवश्यक होती है